omshanti. एक अगस्त के ईश्वर आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, अकल्याण के संकल्प को समाप्त कर। अपकारियों पर उपकार करने वाले ज्ञानी तू आत्मा भवा। कोई रोज आपकी गलानी करे, मतलब हमारी बेइज्जती करे, अकल्याण करे, हमारा बुरा करे, हमारे लिए गलत सोचे, गलत कदम उठाए, गाली दे आपको, तो भी उसके प्रति मन में घृणा भावना आए। आपकी उपकारी पर भी उपकार, यही ज्ञानी तू आत्मा का कर्तव्य है। उसके ऊपर उपकार करना, उसका कल्याण करना। जैसे आप बच्चों ने बाप को तिरसठ जन्म गाली दी कि परमात्मा आप कीड़े मकोड़ों में हो, जानवरों में हो, कचड़े में हो, कण कण में हो, हर जगह देखूं आप ही आप हो। तो इस कलयुगी दुनिया जो इतनी गंदी दुनिया होगी, पॉल्यूटेड दुनिया होगी, पांच तत्वों में भी उनको हमने डाल दिया, तो उनको हमने गालियां दी हैं और ये भी कहा है कि आप दुख देने वाले आप ही हो और मारने वाले भी आप हो और जिंदा करने वाले भी आप हो, तो उनको मर्डर भी बना दिया हमने, क्या कुछ नहीं कर दिया उनको हमने। तो जैसे आप बच्चों ने बाप को तिरसठ जन्म गाली दी, फिर भी बाप ने कल्याणकारी दृष्टि से देखा, तो फॉलो फादर। ज्ञानी तो आत्मा का अर्थ ही है सर्व के प्रति कल्याण की भावना। अकल्याण संकल्प मात्र भी नहीं हो कि हम किसका बुरा करते हैं, किसी को हम नुकसान पहुंचा दें, वो हमारा संकल्प भी ना हो। हाँ, उनको डरा करके हम उनको सही रास्ते पर ला सकते हैं, उनको हम सही रास्ता दिखा सकते हैं, लेकिन वो डराना भी किस प्रकार का डराना हो, सिर्फ डराने के लिए। उनका बुरा कर देना, घाटा कर देना, उनकी, उनको चोट पहुंचा देना, ये हमारी कभी भी भावना ना हो। omshanti.